तो आज हम बात करेंगे कि सेप्टिक टैंक को कैसे साफ़ करना है। How to clean septic tank और साफ़ करवाने में कितना रुपया खर्चा होगा, ये दोनों चीज़ आपको आज हम बताएँगे। सबसे पहले आपको बता दूँ कि सेप्टिक टैंक घर में हम लोग जहाँ पे बनाते हैं, वो क्या होता है कि हर एक एक साल एक साल से दो साल के अंदर में वो भर जाता है। तो भरने के बाद जो है उसको क्लीन कैसे करेंगे? तो जहाँ पे आप सेप्टिक टैंक बनाए होंगे, वहाँ पे एक मेन होल ज़रूर दिए होंगे। तो चाहे अगर वो सेप्टिक टैंक टैंक अगर आपका जहाँ घर बनाए बिल्टअप एरिया है, उससे थोड़ा सा हटके हो, चाहे या नहीं तो आपका घर के अंदर ही हो, जहाँ पे आपका स्टेयरकेस है उसके नीचे हो। तो उस जगह पे आपका जहाँ पे मेन होल है, मेन होल को आप पूरी तरीके से ओपन कर दीजिए। उसके बाद आप अगर चाहते हैं तो म्यूनसिपलिटी का गाड़ी होता है, टैंकर, उसको मंगा सकते हैं। या नहीं तो अभी क्या हुआ कि बहुत ऐसे लोग जो है प्राइवेट अपना गाड़ी खुद जो है मतलब ये सेवा देते हैं, जिसमें उसका कुछ अपना चार्ज होता है। तो वो गाड़ी आएगा, ट्रैक्टर जैसा रहेगा, ट्रैक्टर रहेगा, उसमें जो है टैंकर लगा रहेगा। वो आएगा आपका जहाँ भी है, आपका रोड में लगा, रोड के सामने लगा देगा। और उसका जो पाइप होता है जहाँ से उसको संक मतलब खींचेगा पानी, वहाँ पीछे लगा करके जहाँ तक आपका टैंकर सेप्टिक टैंक है उसका मेन होल का ढक्कन को खोल करके वहाँ पे पाइप उसका डाल दिया जाएगा। तो उसके बाद ये जो है मशीन ऑन किया जाएगा, ट्रैक्टर के साथ उसका मोटर लगा रहता है। उसको ऑन करने के बाद जो है आपका जितना भी उसमें सेप्टिक टैंक में वेस्ट मटेरियल है उसको वो खींच करके टैंक में भर लेगा। यही एक प्रोसेस है। और मैं तो बस यही कहूँगा कि कोशिश कीजिए कि आप अपना सेप्टिक टैंक उस जगह बनाइए जहाँ पे गाड़ी जा सके, ज़्यादा डिस्टेंस भी मत रखिएगा। जहाँ पे जो ट्रैक्टर जो देख रहे हैं आप, ये गाड़ी वहाँ तक जा सके, जिससे क्या है कि उसको जितना कम पाइप लगे उसमें खींचने में उतना आसान होगा। लंबा पाइप में एयर का ज़्यादा ये एयर अगर लीकेज हो गया तो खींचने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो इसलिए, और आपको बता नहीं देंगे एक दो साल के अंदर आपको जो हर हर एक साल जो खींच उसको जो है ये साफ क्लीन करना पड़ेगा, मतलब पूरा जितना वेस्ट जो भी वाटर है उसको जो है निकाल करके लेके जाएगा वो। तो अब बात करते हैं कि भाई कि ये अगर ये ले जाए इसको फेंकेगा कहाँ पे? जहाँ पे आपका डंप यार्ड है, जहाँ पे बहुत सारा कचरा फेंका रहता है, तो वहाँ पे उसको ले जा करके उसको जो है मतलब बहाया जाता है। तो ये हो गया आपका कैसे क्लीन करना। तो अब हम आगे बात करते हैं कि भाई अब इसके जो कितना रुपये पड़ेगा। देखिए अलग-अलग जगह अलग-अलग एरिया में आपका ये रेट अलग-अलग हो सकता है। एक टैंकर जो पानी खींच के ले जाएगा उसका कॉस्ट आपका लमसम आपको बता रहा हूँ तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये के बीच लेगा। याद रहना चाहिए, तीन से चार हज़ार के आसपास आपको लगेगा एक बार क्लीन करने में, एक टैंकर वो जो ले जाएगा। और अगर एक बार आपका नहीं हुआ फिर दोबारा आएगा, फिर उससे पानी खींच, वेस्ट मटेरियल खींचेगा, तो फिर जो है तीन से चार हज़ार के आसपास पड़ेगा। तो यही एक तरीका है। अगर आपको क्लीन करवाना है तो आप अगर चाहते हैं वहाँ म्यूनसिपलिटी है तो उसका गाड़ी आएगा और उसके गाड़ी से ट्रैक्टर उसी का रहेगा और वो आपको खींच के ले जाएगा पानी का। और यहाँ तक भी बहुत जगह तो लोग जो है प्राइवेट भी अपना जो खोल लिए हैं उससे भी आप करवा सकते हैं। रेट लगभग दोनों का समान ही होगा। तो इसी तरीके से आपको जो है क्लीन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया ज़रूर उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ख़ास करके हमारे चैनलवा को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल।